Hello everyone, welcome to my channel. So आज हम बनाएंगे खजूर सलवार। तो ये है बेल्ट जो कि है नौ इंच लंबाई और चौड़ाई बीस है करेंगे, खोलेंगे हम तो उसकी चालीस हो जाएगी। बेल्ट आपको हम बार बार हमने बताया है। और ये है लंबाई, लंबाई आप जितनी आपको लेंथ हो इससे बेल्ट को छोड़ने के बाद उतना लंबा कर लें। और नीचे की मोहड़ी हमारी पंद्रह इंच की होगी। और यहाँ पे ये तो सात इंच है, हर वीडियो में हमने आपको बताया कि सात इंच ही होगा। अब ये वाला इंच आप साठ, सत्तर, अस्सी जितना चौड़ा हो सके उतना आप कर सकते हो। और नीचे का एक इंच ही रहेगा क्योंकि ये चीज़ हमें इसमें अटैच करना होता है। तो ये है हमारा मेजरमेंट और फिगर, इस तरीके से आप हो गया, ठीक है। तो अब हम पहले कटिंग करेंगे बेल्ट। नौ इंच का बेल्ट हमने बताया, तो नौ इंच का बेल्ट ये वाला है, तो नौ इंच, ठीक है। बिल्कुल सीधा आपको बेल्ट की कटिंग करनी होती है, या आप प्लास्टिक लगाइए या आप डोरी लगाइए। इसको रख लेंगे हम साइड में। ये बेल्ट तैयार है। अब लंबाई, ठीक है, ये लंबाई वाला है तो इसे हमें दो पार्ट में करना है। दोनों पैर की तो लंबाई चाहिए, तो ये दो भाग में डिवाइड कर लिया है, इसको भी रखेंगे साइड में। अब हमें कटिंग करना है ये साइड, तो ये दो पेज है, दो पेपर को आपको रखना है और यहाँ पे लगाना है एक इंच और दूसरे साइड भी हम लगाएंगे यहाँ पे एक इंच नीचे की तरफ, और उससे इस तरीके से निशान बना लेंगे। निशान बनाने के बाद सात इंच जो हमने बताया है कि मियानी के लिए ये वो चीज़ है। दूसरी साइड भी हम सात इंच लगा लेंगे। ये हो गया। अब इसकी कटिंग आपको सेम जैसे आपने निशान लगाया वैसे ही आपको कटिंग करनी है। ये खजूर सलवार है। खजूर सलवार की बहुत सारी कमेंट आ रही हैं हमारे पास, ये खजूर सलवार बता दीजिए। अभी तक हमने खजूर सलवार नहीं बनाया, तो ये खजूर सलवार की वीडियो आपके पास जा रही है। और बिल्कुल पटियाले की तरह ही इसको कटिंग करना है, बस सिलने में ही थोड़ा सा डिफरेंस है। सिलाई करते वक्त आपको डिफरेंस भी बताते हैं। ये हो गया रेडी। दो एक साइड लगेगा और दो एक साइड लगेगा। ये लेफ़्ट और राइट आप अपने तरीके से लगाएंगे। तो ये तैयार हो गया हमारा कटिंग। अब हम चलते हैं सिलाई की तरफ। तो एक पेपर है ये जो लंबाई वाला है, ठीक है। लंबाई वाले को इस तरीके से रखेंगे और बिल्कुल सीधा सिलना है हमें। यहाँ से पलट देंगे, फिर दूसरे वाले को भी इसी तरीके से लगाएंगे और बिल्कुल सीधा सिलना है। इसको सिल के भी दिखाते हैं आपको।
ये है सिलाई, बिल्कुल आपको सीधा सिलना है। कपड़े पे भी आपको ऐसे ही सिलना है और पेपर पे भी हम ऐसे ही सिखा रहे हैं। पेपर पे तो सिर्फ हम आइडिया ही दे रहे हैं, आप तो कपड़े पे रिप्लाई करते रहिए। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट करिए। एक बार में नहीं, दो बार में नहीं, तीसरी बार में आपका बिल्कुल सही बनेगा। और कोशिश करिए तो सब कुछ हो जाएगा। और दूसरी साइड भी ऐसे कर देंगे तो ये फोल्डिंग हमारा खुल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से सिलने के बाद इस तरीके से आएगा। अब हमें चुन्नट कैसे बनाना है, चुन्नट बनाने में मैंने कहा था कि थोड़ा सा डिफरेंस होगा। तो चुन्नट हम इस तरीके से बनाएंगे, ऊपर के साइड में घना और नीचे के साइड में थोड़ा सा चौड़ा। देखिए इस तरीके से चुन्नट को हम इस तरीके से कर देंगे तो ये बैठ जाएगा। जबकि ये पेपर है, कपड़े में थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा तो कोई नहीं, आप सिल लेंगे तो आसानी हो जाएगी। तो इस तरीके से फोल्डिंग करने के बाद यहाँ से ये हो जा रहा है फोल्डिंग। अब इस तरीके से हम इस पर बना लेंगे सिलाई। नीचे की साइड भी सिलाई बनाना है और हमें ऊपर की साइड भी सिलाई बनाना है। देख रहे हो आप, तो ऊपर की सम, ऊपर की तरफ हम सिलाई बनाते जा रहे हैं चुन्नट दे करके और सिलते जाएंगे। तो वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बताइए। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। देखिए ये नीचे की सिलाई है, जैसे जैसे आपका चुन्नट नीचे की तरफ गया है वैसे वैसे ही आपको सिलाई भी बनानी है यहाँ से, ठीक है। सिलाई करने के बाद आप थोड़ा सा उसे फिनिशिंग दे सकते हो, जो एक्स्ट्रा कपड़े हैं उसको कटिंग करने के लिए। इस तरीके से आप सिल करके पूरा तैयार कर लेंगे। रेडी। देन इसको नीचे तक लेकर जाना है, ऐसे ही दूसरी साइड का भी सिल लेंगे। सेम प्रोसेस दूसरी साइड का भी हम बना करके रखेंगे और इसके बाद हम सिलेंगे मियानी उल्टे की साइड से। इसको भी सीधा सिलना है, बिल्कुल सीधा सिलने के बाद आपको लगाना है इसमें पट्टी, ठीक है। तो यहाँ से ये हो गया। अब यहाँ से हम इस तरीके से नापेंगे और नापने के बाद ऐसे ही सिलना है आपको, बिल्कुल सीधा। अगर बेल्ट कम पड़ता है तो आप वहाँ पे थोड़ा सा कपड़ा अटैच कर सकते हो और सॉरी पेपर लगा सकते हो। अब यहाँ से बिल्कुल सीधा सिलना है आपको, ठीक है। सीधा सिलाई करने के बाद आपको देखिए पूरी सिलाई हो चुकी है। इसको हम फिर पलट देंगे। पलटने के बाद अब हम इसे साइड का सिलना बताते हैं। आप अपनी तरफ से ही सिलें। देखिए ये हो गया साइड का सिलना है हमें। तो गाइस अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो कि रेड कलर का बटन नीचे दिया हुआ है उससे आप टच करते हैं तो आप मेरे सब्सक्राइबर बन जाते हैं। अगर कोई भी वीडियो मैं डालती हूँ पहले देखने के लिए बेल आइकन को भी हिट करें ताकि नोटिफिकेशन ऑन हो जाए और आप तक वीडियो जल्दी से चली जाए और आप जल्दी से वीडियो देख पाएँ। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आप लोग अगर एक शेयर भी करते हो तो मेरे लिए बहुत मदद हो जाती है। तो please like share and subscribe my video. और अब आते हैं हम ऊपर की तरफ। ये जो लास्टिक लगाना होता है हमें, लास्टिक या बेल्ट जो भी आपको पसंद हो, उसके लिए आपको डेढ़ इंच तक का स्पेस चाहिए होता है डोरी डालने के लिए, क्योंकि ज़्यादा पतला हो जाता है तो बांधने में दिक्कत होगा। तो डेढ़ इंच आपका डोरी होना ही चाहिए। और इसको चारों तरफ से हम सिल लेंगे। चारों तरफ से सिलने के बाद नीचे नीचे आएंगे जहाँ पे हमें बकरम लगाना होता है। तो जबकि ये पेपर है तो हम इसे फोल्ड करेंगे एक इंच तक और हम इसे सिल लेंगे। कपड़े में आप बकरम लगाइए, चौड़ी बकरम लगाइए तो अच्छी लगेंगी आपकी सलवार। सो जैसा आपको कंफर्टेबल लगे, अच्छा लगे, वैसे आप सिल सकते हो। ज़रूरत नहीं है कि मेरी कॉपी आप करें, मुझसे अच्छा करें, बेहतर करें मेरे से, और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने क्या बेहतरीन किया। एक जन का कमेंट आया था, उन्होंने पेपर से सिलाई की, अब उनके पसंद भी है, अब वो कपड़ा भी सिल रही एंड किसी का सिली भी है, उन पैसा भी मिला है, तो उनके लिए मैं बहुत खुश हूँ कि आप लोगों ने कोशिश की मेरी वजह से, मतलब मेरी वीडियो को देख करके आपने करना शुरू किया और आज आप कुछ पैसे भी कर पा रहे हो, तो उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। आप बहुत अच्छा कर रहे हो, ऐसे ही करते रहिए, आप भी बहुत आगे जाओगे। तो ऐसे ही नीचे का भी सिल लेंगे।
ये हो गया यहाँ से। तो एक एक है उनका मैं नाम लेना चाहूँगी, कुलविंदर सिंह कौर। वो बहुत ही अच्छी हैं और क्या नाम है, हर चीज़ में सपोर्ट करती हैं, बहुत ही अच्छी अच्छी बातें उनसे सीखने को मिलती है मुझे। और लीपा जी हैं जो कि वो बहुत सारी वीडियो में बहुत सारी चीज़ें अपनी शेयर करती हैं। उनके पास मशीन नहीं था तो उन्होंने कहा कि मशीन नहीं है, तो ऐसे ज़रूरतमंद लोगों के लिए अगर वो सब कमेंट करते हैं तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं उनके लिए कुछ कर पाऊँ। सो एक है शिवानी, शिवांगी करके हैं, वो भी बहुत सारा प्यार देती हैं। सो आप लोग भी चाहते हो कि आपका भी नाम लें तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और बहुत सारा प्यार, बहुत सारा थैंक यू, बाय बाय।